Prasar Bharati अभिलेखागार की प्रस्तुति सदाबहार सुनहरे दौर का अनमोल खजाना।
श्रोता और डॉक्टर हरिचंद वर्मा का नमस्कार। कभी कभी आप रंगमंच पर जब किसी आर्टिस्ट को देखते हैं तो कई बार ये होता है कि आप उसके व्यक्तित्व से इतने प्रभावित होते हैं कि वो क्या बजा रहा है, क्या गा रहा है, उसे आप भूल जाते हैं। कभी कभी ऐसा होता है कि आर्टिस्ट के व्यक्तित्व का आपको बिल्कुल ध्यान नहीं होता, वो इतना अच्छा गा बजा रहा होता है कि आप उस व्यक्ति के व्यक्तित्व को भूल जाते हैं और वो साज या वो आवाज़ आपको आकर्षित करती है। लेकिन जीवन में कभी कभी ऐसे क्षण भी आते हैं कि कोई कलाकार ऐसा भी कर गुजरते हैं कि ना तो आपको ये ध्यान रहता है कि ये व्यक्ति है या ये साज है, ये क्या बजा रहे हैं, कौन सी राग है, कौन सी ताल है, और वो आपको आहत से अनाहत नाद की ओर ले जाते हैं। और ऐसे ही विलक्षण शख्सियत आज हमारे बीच में हैं Sharan Rani जी। Sharan Rani जी, मैं आपको प्रणाम करता हूं और आपका स्वागत करता हूं। और अगर मैं Sharan Rani जी को, जो कि सरोद की पर्याय हैं, अगर इनको Sarod Rani कहूं तो अतिशयोक्ति नहीं होगी। दीदी, हम इस सरोद और आपके जीवन की यात्रा के बारे में बात करें तो सबसे पहले मैं आपसे ये जानना चाहूँगा कि आपकी पारिवारिक पृष्ठभूमि क्या है।
सबसे पहले तो वर्मा जी आपका धन्यवाद करती हूँ कि जिस रेडियो से मैं बचपन से जुड़ी हुई हूँ और आज अठहत्तरवां वर्ष पूर्ण कर रही हूँ, पूर्ण कर रही हूँ और उस समय मुझे याद किया गया कि मैं कुछ अपने जीवन काल के बारे में बता सकूँ,
जी।
तो आपका धन्यवाद करती हूँ। ये हमारा देश हिंदुस्तान कहिए, भारतवर्ष कहिए, एक बहुत बड़ा देश है। हर तरह से देश बड़ा है।
जी।
इसकी संस्कृति, इसके धर्म, इसकी जाति, इसके लोग, खान पीन, वेशभूषा, इसमें संगीत, तरह तरह का संगीत, यानी कहा जाए कि इसकी पहाड़, इसकी नदियाँ, इसके समुद्र सभी दुनिया से विलक्षण।
बिल्कुल आप सही कह रहे हैं।
और हमारे देश का जो दिल है वो है दिल्ली, और दिल्ली का जो दिल है वो है चांदनी चौक <laughs> जिसमें इतनी घटनाएं घटी हैं, जिसने पूरा इतिहास दिखा है भारतवर्ष का।
जी। जी।
भारत को बहुत ही ऊंची कहना चाहिए स्वर्ण युग में भी देखा और आज तक देख रहा है। तो उस चांदनी चौक में एक गली है जिस गली का नाम है जुगल किशोर। बड़ा सा फाटक है
जी।
और उसके अंदर हमारे परिवार के, हमारे बाबा जी के परिवार के सब मकान हुआ करते थे।
जी।
और उसी एक मकान में मेरा जन्म हुआ था। उस समय बहुत दिल्ली में शोर मचा हुआ था, क्योंकि 8 अप्रैल को भगत सिंह ने असेंबली में बम फेंका था।
जी।
उसकी वजह से अंग्रेज़ों का राज था। बड़ी ज़बरदस्त अफरा तफरी मची हुई थी और 9 अप्रैल को मेरा जन्म हुआ। तो समझ लीजिए तूफ़ानों के ज़माने में, सफ़र में मेरा जन्म हुआ।
जी।
मेरा जन्म एक संभ्रांत कुल में, कायस्थ माथुर फैमिली में हुआ। हम 10 भाई बहन थे और मैं सबसे छोटी। 6 भाई थे और 4 हम बहनें थी। मेरी जो पिताजी थे वो व्यापार में थे। उनके एक बड़े भाई थे जो हमारे ताऊ जी थे।
जी।
ये दो ही भाई थे और व्यापार में और ज़मींदारी में थे।
व्यापार क्या था?
व्यापार बहुत तरह का था, कागज़ का था। दिल्ली की चावड़ी बाज़ार एक बड़ी मशहूर कागज़ के व्यापारियों की रही है, तो वहीं पर हमारा पिताजी की दुकान और व्यापार था और बहुत किस्म का व्यापार था।
जी हाँ।
तो हम लोग पहले दिल्ली, कोई नई दिल्ली नहीं बनी थी, खाली एक चांदनी चौक के आसपास में गलियाँ थीं, बहुत छोटी छोटी गलियाँ थीं, देखने लायक वो मंज़र होता था। हर एक कोई एक दूसरे के करीब होता था, बिल्कुल दिल से सटे हुए थे सब। और कोई सवारी अंदर नहीं जाती थी, एक डोली हुआ करती थी जिसको कि लोग कंधे पर उठाते थे और उसी में स्त्रियाँ एक दूसरे के घर जाया करती थीं। पर्दा होता था, पर्दा सिस्टम था, एक पर्दा टांग दिया जाता था और आवाज़ लगाते थे डोली वाले, डोली आ गई है, पर्दा डाल दीजिए। उसके बीच में से वो निकल के डोली में बैठ जाती थी।
तो अक्सर पास की एक गली में हमारा ननसाल था, चेलपुरी में।
जी।
तो हम अपनी माँ के साथ उस डोली में बैठ के, बहुत छोटे से थे, तो बहुत छुटपन की तो नहीं याद है, हाँ तीन बरस की उम्र से याद हैं मुझे बातें।
वाह।
तो उसमें बैठ के हम जाया करते थे और आते भी थे। हमारे घर में घोड़ा गाड़ी भी थी और मोटर कार भी थी, लेकिन कभी इन गलियों में ये सब सवारियाँ नहीं आ जा सकती थीं, बाहर चांदनी चौक में खड़ी होती थी। और उस ज़माने में मैंने देखा था दिल्ली की आबादी मुश्किल से चालीस एक हज़ार होगी, पैंतालीस हज़ार।
जी।
और आज तो खैर <laughs> आपको मालूम ही है। तो समझ लीजिए कि चंद लोगों के पास कार हुआ करती थी और सब लोग त्यौहार, तीज त्यौहार, हर एक उससे जुड़े रहते थे। एक दूसरे के घर जाना आना, खाना पीना, एक दूसरे की मदद करना। तो दिवाली, होली, जितने भी जन्माष्टमी, सब कुछ आपस में मिल कर के हुआ करते थे।
अभी आपने कहा कि डोली में स्त्रियां जाती थीं, जहां ऐसा माहौल था और इतना बड़ा संपन्न संभ्रांत परिवार आपका, आपकी एजुकेशन किस तरह हुई?
हाँ जी। हम्म। हाँ, तो अभी तो मैंने बताया आपको मेरी पैदाइश हुई।
जी।
तो समझ लीजिए कि जब मैं ढाई तीन बरस की हुई, जब मैंने होश संभाला, तो मुझे कहना चाहिए मेरा जो परिवार था उसमें शिक्षा की बहुत महत्ता थी। हमारी जो माँ थी वो एक एजुकेशनिस्ट फैमिली से आई थी, इलाहाबाद की, क्योंकि हमारा जो ननसाल था, माँ का जो घर था, वहाँ सब मामा लोग एजुकेशनिस्ट थे और पढ़ाई और लड़कियों की आज़ादी और लड़कियों का कहना चाहिए देश की सेवा, समाज सेवा, इस सब में वो आज़ादी थी वहाँ पर।
वाह। जी।
हमारी माँ भी भाषण करती थी, तो कुछ बदनाम भी हो गई थी कि ये तो मंच पे खड़े होकर भाषण देती हैं आज़ादी के लिए।
जी। जी जी।
तो नेहरू परिवार से आना जाना बहुत था। तो हम समझ लीजिए उधर से माँ की तरफ से हमारे घर में एजुकेशन और कल्चर आई। और हमारे पिताजी दिल्ली के परिवार से थे और दो भाई थे। तो मेरे जो पिताजी थे और हम मेरे ताऊ जी, वो राम लक्ष्मण की तरह थे।
वाह।
मेरे पिताजी कभी नहीं बोलते थे, कभी जो हमारे ताऊ जी कहते थे वही होता था। तो समझिए जब मैं कुछ मैंने होश संभाला, पढ़ाई तो सबकी होती थी, किसी को नहीं रोका जाता था कि लड़की है तो नहीं पढ़ेगी, लड़का है तो पढ़ेगा, सबकी पढ़ाई ज़रूरी थी, सब स्कूल जाते थे। हमारी माँ मुझे याद है बचपन में हमें पढ़ाती थी।
जी।
तो समझ लीजिए कि बचपन से हमारे अंदर जो संस्कार पड़े वो देशभक्ति के, साहित्य के, एजुकेशन के, और हमारे यहाँ स्पोर्ट्स का भी था।
क्या वाह।
और दूसरे क्या कि हमारे बचपन में ही सब तीज त्यौहार पे गाना बजाना होता था। गाना बजाना होता था तो स्कूल में तो हम पढ़ने जाते थे, और स्कूल दिल्ली का एक अब सौ साल से ऊपर पुराना स्कूल हो गया है, वो एक इंद्रप्रस्था स्कूल गलियों में है जामा मस्जिद पर, वहाँ हम पढ़ते थे।
जी।
गली गली से पैदल चले जाते थे, पैदल आ जाते थे। हालांकि हमारे घर तांगा भी था तो उसमें भी बैठ के कभी जाते थे और आते थे। तो आप समझ लीजिए उस स्कूल की पूरी पढ़ाई करी, फिर कॉलेज बड़े हो गए, कॉलेज में पढ़े, आईपी कॉलेज, इंद्रप्रस्था कॉलेज, आज उसकी मैं वाइस चेयरपर्सन भी हूँ गवर्निंग बॉडी पर, और वहाँ की ट्रस्ट की मैं छः साल चेयरपर्सन रही हूँ।
कौन से कॉलेज में? कितना अच्छा लगता होगा जहाँ पढ़े फिर।
हाँ, अभी भी मैं जाती हूँ और हमारी बहुत सी प्रिंसिपल जो पुरानी थी, टीचर्स, प्रोफेसर अब नहीं हैं, कोई कोई कभी मिल जाती हैं, तो हम तो अभी भी उनको इतनी आदर से मिलते हैं।
जी।
हालांकि हमें वो मैडम करके बोलती हैं, शरण रानी जी कहती हैं, तो आ, हमें बड़ी शर्म आती है। कुछ हम लोगों की कल्चर ही ऐसी रही है, हमारे घर की कल्चर ऐसी थी। हमारी माँ ने हमारे अंदर संस्कार फूट फूट के भरे थे, अच्छे संस्कार, धर्म के संस्कार, सच्चाई के संस्कार, एक चरित्रवान होने के संस्कार, ऐसे संस्कार भरे थे। तो आहिस्ता आहिस्ता हमारे घर में होली, दिवाली, शादी सब पर गाना बजाना होता था और सब गाते थे, सब गाना गाते थे। हमारी बहनें और हमारे घर के अंदर नाचते भी थे, सिर्फ स्त्रियों के सामने, घर के अंदर ही होता था। तो जब मैं बड़ी होनी शुरू हुई तो कहीं भी से भी रिकॉर्ड बजता था, कहीं शादियों का या कोई रेडियो बजता था, तो मैं उस पर नाचने लगती थी।
जी।
तो मुझे बहुत ऐसा मन करता था, हर वक्त थिरकती रहती थी। मुझे संगीत इस तरह से अपनी तरफ खींचता था। तो समझ लीजिए अब बचपन इस तरह से शुरू हुआ। और हमारी माँ बड़ी खुश होती थी कि हर एक चीज़ में ये लोग शौक़ दिखाती हैं। तो समझ लीजिए कि ऐसे करते करते हम बड़े बड़े होने लगे। अंग्रेज़ों का ज़माना था, फिर वो चांदनी चौक की एक कल्चर थी, संस्कृति थी, एक महज पूरी दुनिया में घूम कर आई हूँ। मैंने चांदनी चौक में देखा है जहाँ एक कोने से और आखिर तक हर धर्म का मंदिर है।
यानी आप चांदनी चौक में घुसिए तो जैन मंदिर है, लाल मंदिर।
बिल्कुल।
आप उसके बाद चलिए तो गौरी शंकर का मंदिर है, उसके आगे चलिए तो गुरुद्वारा है, उसके सामने चर्च है, और फिर और आगे चलिए तो मस्जिद है, और फिर आखिर तक जाइए फतेहपुरी मस्जिद आ गई।
गौरी शंकर गुरुद्वारा, मस्जिद है। क्या बात।
तो ये एक हमारा कहना चाहिए एक संस्कृति का ऐसा ज़बरदस्त कहना चाहिए चांदनी चौक शहर है, शहर नहीं कहना चाहिए, एक स्थान है ऐसा कि जहाँ से सब कल्चर इंसान सीखता है।
तो चांदनी चौक ने ऐसी शख्सियत को दी जो आज देश की नहीं पूरे विश्व की महानतम कलाकार हैं।
जी हाँ। <laughs>
तो आपको ये जो वैसे तो कायस्थों में और ख़ासतौर से माथुरों में ये ज़रूरी है कि हर लड़की गाना बजाना ज़रूर करती है, एक शौकिया, लेकिन आपने इसको एक व्यावसायिक दृष्टि से एक अपने अपने आप को आत्मसात करने की ओर आपने इसको ग्रहण किया, इसको लेने की कोशिश की, ऐसा क्यों हुआ?
अरे हम्म। असल में मैंने आपसे अभी कहा वर्मा जी के बहुत ही छोटपन से मैं संगीत से इतनी आकर्षित होती थी, कैसा भी संगीत हो, समझ तो थी नहीं, तीन बरस की आयु में क्या समझ होती है। तो मैं नाचने लगती थी और भाव भंगिमा बनाती थी शीशे के आगे खड़े होकर के, तो कोई कुछ नहीं कहता था।
जी।
और क्या होता था कि हमारी गली की जो छोटी छोटी लड़कियां मेरी उम्र की थीं, जैसे जैसे बड़ी हुई गुड्डे गुड़ियों से खेलती थी, तो मेरे से भी कहती खेलो, आज शादी करेंगे, हमारी गुड़िया होगी, तुम्हारा गुड्डा होगा।
जी।
मेरा मन नहीं लगता था, मेरा इन चीज़ों में बिल्कुल मन नहीं लगता था, और सहेलियों में भी मन नहीं लगता था। तो हर समय मुझे ऐसा लगता था क्या करूं मैं, कुछ समझ नहीं आता था क्या करूं।
नहीं, जब आपका मन ना तो सहेलियों में लगा, सिर्फ डांस में लगता था, तो शादी कैसे हुई फिर?
तो हाँ। हाँ, शादी तो बहुत आगे की बात है, उससे पहले का बताती हूँ मैं।
जी। जी।
अब क्या हुआ कि बहुत शौक तो था ही बचपन से, जब से होश संभाला। तब एक दिन क्या हुआ कि दिल्ली में एक बहुत बड़े डॉक्टर होते थे, डॉक्टर जोशी, उनकी दो लड़कियां थीं, निर्मला जोशी और एक और थी। तो निर्मला जोशी जो थी उनको वो संगीत से बहुत प्रेम था, और वो जब पंडित जी ने एकेडमीज़ बनाई, संगीत नाटक एकेडमी, उसकी पहली वो चेयरपर्सन बनी।
जी। चेयरपर्सन।
तो पंडित जी उनसे डायरेक्ट फ़ोन पर बात करते थे कि ये होना चाहिए, वो होना चाहिए, ये सब फोक डांसेस जो रिपब्लिक डे पर होते हैं, सब वो सब। तो निर्मला जी जो थी जैसे हमारे संगीत के लिए विष्णु दिगंबर, भरत खंडे, इन लोगों ने उस ज़माने में काम किया कि घर घर में संगीत को पहुंचाने की कोशिश की।
बिल्कुल।
तो निर्मला जोशी जो थी इस ज़माने की, इसी तरह के काम करने वाली थी। वो हमारे घर आई और उन्होंने कहा मैं एक स्कूल खोल रही हूँ संगीत का, नृत्य का, और घर घर से मैं बच्चों को चाहती हूँ वो सीखें। मैं तो इतनी खुश हुई उनकी बात सुनकर, और उन्होंने मुझे अपनी गोदी में बैठा लिया, छोटी सी थी मैं।
जी।
तो हमारे घर के सब कहने लगे नहीं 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 नहीं, लड़कियाँ कोई डांस वांस नहीं सीखेंगी, हमारे घर की कोई लड़की नाच वाच नहीं सीखेगी, क्योंकि उस वक्त का समाज ऐसा था, कोई भी भले घर की लड़की नाचना गाना नहीं सीखती थी।
जी। जी। जी।
बाहर गाने के लिए, घर में गाओ, लेकिन बाहर औरों के सामने गाना बजाना बहुत बुरा समझा, क्योंकि ये उस ज़माने रजवाड़ों में था, पुरुष लोगों उस्ताद पंडित जो थे, और या जो गायिकाएं थीं वो ख़ानदानी होती थीं या बाइयाँ थीं, जो कि उस ज़माने की बाइयाँ बड़ी ऊंची तरह की थीं।
वो मना। जी जी। जी, बिल्कुल बिल्कुल।
कोई कोई बाई शिक्षा देती थी, बड़े बड़े राजकुमार जाते थे उनसे शिक्षा, उनके यहाँ ट्रेनिंग लेने, कुछ कुछ गाने में थी बड़ी, तो ये सब बाइयों के पास थी।
उनके यहाँ ट्रेनिंग लेने जाते।
तो उन्होंने जब कहा तो सबने कहा, वो उनकी दोस्ती मेरे एक भाई से भी बहुत थी, उनका नाम था राजेंद्र नारायण, जो मेरी ज़िंदगी में हमेशा मेरे एक तरह से बैकिंग करते रहे, तारीफ़ करते रहे कि तुम कुछ भी करती हो तुम। तो उन्होंने कहा कि मैं इसको ले जाऊंगी, अभी इतनी छोटी आप क्यों फ़िक्र करती हैं, मेरे कान भी नहीं छेदे थे, गोदी में लेकर बैठी कि नहीं मैं देखूंगी इसको। और उन्होंने मुझे वहाँ पर स्कूल में बुलाना शुरू किया, और वो घर के बहुत नज़दीक था, कॉनॉट प्लेस में ही। और कहना चाहिए कि उन्होंने वही अच्छन महाराज जो कि कथक के जो आज माने जाते हैं बिरजू महाराज, उनके पिता थे, उनको लेकर के आई घरानेदार कथक डांसर।
जी। जी हाँ। उनके पिता।
और अच्छन महाराज बहुत ही शरीफ पर मोटे थे और नृत्य में तो क्या बहुत ही प्रवीण थे, तो वो सिखाना उन्होंने शुरू करा। तो हम मुश्किल से दो तीन लड़कियां थीं, और दो लड़कियां जो दूसरी थी उन्हें कोई शौक़ नहीं था, वो बड़ी थी, मैं बहुत छोटी थी।
जी।
तो उनके पिताजी को शौक़ था, वो बंगाली डॉक्टर थे, तो बहुत दुखी थे सिखाने में उन्हें, तो मुझसे ही बहुत शौक़ से सिखाते थे।
अच्छा।
तो क्या हुआ कि कुछ अरसे बाद एक और डांसर आए, और वो जब आए, वो अच्छन महाराज के छोटे भाई शंभू महाराज थे, और गाने में उस्ताद चांद खां को रखा, दिल्ली घराने के चांद खां और उस्मान खां उनके भाई।
जी। अच्छा, दिल्ली घराने। जी।
तो हमने चांद खां उनकी भी क्लास ज्वाइन कर ली कि भाई थोड़ा गाना, अरे वो कुछ था तो कोई स्टूडेंट ही नहीं, सब जगह हमें तो शौक था।
अच्छा। सब जगह आप चले गए।
तो क्या हुआ कि थोड़े दिन पहले हम रस्सा कूद रहे थे और हम गिर पड़े, तो वो मेरे कौनी की हड्डी टूट गई।
ओहो।
तो उस ज़माने में इतने स्पेशलिस्ट नहीं होते थे, उन्होंने ऐसे ही बैंडेज कर दिया और बहुत दिन तक तकलीफ रही, टेढ़ी बेढ़ी हड्डी जुड़ जुड़ गई।
जी।
तो कथक में पोज बना के ऐसे खड़े होते थे, तो बहुत देर नहीं खड़ा हुआ जाता था।
दिक्कत दिक्कत होती।
तो ऐसे हम खड़े, उस वक़्त अच्छन महाराज बोले देखो ये शंभू मेरे भाई हैं, ये अब आजकल आए हैं, ये तुम्हें सिखाएंगे। तो हम चुप चुप सुनते रहे, तो वो सिखा रहे हैं। तो इतने में जब वो देख रहे हम खड़े, बड़े खुश हो रहे कि ये बड़ा अच्छा पोज बना के खड़ी होती। तो इतने में उन्होंने जब मुंह मोड़ा तो हमारी बाँह में दर्द होने लगा, नीचे हाथ कर लिया, ओ वो पलट एकदम घूम गए और उन्होंने एकदम कहा ओह, हथौड़ी उठा के लाए, अभी तुम्हारा सर फोड़ दूंगा, अभी सर तोड़ दूंगा, हाथ नीचे कैसे किया।
ओह।
तो वो ऐसे जो हथौड़ी लाई, मैं उनके हाथ के से नीचे से निकल के भाग गई और भाग गई तो मैं निर्मला जोशी के कमरे में सीधी पहुंची ऑफिस में।
जी।
मैं उनकी लाडली थी, सिर चढ़ी थी।
जी।
तो मैंने कहा मैं नहीं सीखूंगी, ये जो शंभू महाराज आए इनसे मैं नृत्य नहीं सीखूंगी, मैं सिर्फ अच्छन महाराज से सीखूँ।
जी।
उन्हें क्या हो गया, क्या हो गया? मैंने कहा एक तो पी के आते हैं, इनके मुंह से बदबू आ रही है, और दूसरे आज मेरा वो सिर फोड़ देते, मेरे हड्डी टूटी है, तकलीफ होती है।
हाँ।
तो उन्होंने मुझे प्यार से बुलाया, बैठा लिया, कह लिया अब वो नहीं सिखाएंगे तुम्हें, मैं उन्हें डांट दूंगी।
जी।
और चपरासी को बुलाया, जाओ नीचे से चॉकलेट लाओ, एक समोसा लाओ, एक गुलाब जामुन लाओ, हाँ स्वीट्स लाओ, और मैं मुझे खिलाया पिलाया लाड़ करके और मुझे मना लिया।
वाह। जी।
तो इस तरह चलते चलते नृत्य शुरू हुआ। और समझ लीजिए फिर उन्होंने मुझे कहा कि आज अच्छन महाराज का और हमारा शो होगा, उसमें रेवा विद्यार्थी भी आ गई थी जब तक। तो ये रिट सिनेमा होता, पहले हॉल नहीं होते थे दिल्ली में, कोई हॉल नहीं थे। तो रिट सिनेमा कश्मीरी गेट पे एक सिनेमा हॉल था, उसमें हमारा शो हुआ।
ग्रेट। बिल्कुल। जी।
तो मैं भी नाची अच्छन महाराज के साथ उस शो में, इतनी छोटी उम्र, सबसे छोटी मैं ही थी।
उसी इतनी छोटी उम्र में।
तब उस दिन से घर में फसाद शुरू हुआ कि ठीक है तुम सीख रही हो, लेकिन बाहर ऐसे मेकअप करके, घुंघरू पहन के, लहंगा पहन के बाहर वालों के सामने नाचोगी, ये नहीं होगा।
जी।
घर में जितना चाहो नाचो गाओ, ये सब नहीं होगा। चलो तो शो ख़त्म हो गई, तो हमने कहा चलो ख़त्म, अब क्या झगड़ा है।
जी।
उसके बाद वो शौक़ बढ़ता ही चला जा रहा था। गाना भी सीखना शुरू किया था हमने, राग वाग बहुत सीख लिए, वो बहुत सारा दिल के अंदर तो भर गया, रागों को पहचान हो गई।
जी। गुबार था।
तो अब क्या हुआ, जब एक दिन फिर आया ज़माना, उन्होंने कहा कि अब हमारी शो अजमेर जाएगी, मेयो कॉलेज में अच्छन महाराज की शो होगी।
जी।
तो उन्होंने कहा तुम मुँह नहीं खोलना, तुम्हें नहीं जाने देंगे। तो हमारे ताऊ जी सब चीज़ का रखते थे, बस हो गया, अब नहीं जाओगी। तो मैंने कहा मैं तो जाऊंगी। उन्होंने कह दिया तुम्हें कि बिल्कुल नहीं जाओगी। मैं सबसे छोटी थी, सबका वो रौब मेरे ऊपर रहता। तो मैंने भूख हड़ताल कर दी।
अच्छा।
दो दिन मैं लेट गई और मैंने खाया नहीं। तो मेरी बहन ने कहा मैं चली जाती हूँ, कहने तुम ही बिगाड़ोगी इसको।
जी। अच्छा।
उनको भी बहुत संगीत से शौक था, साहित्य से शौक, सबको ही शौक था।
जी।
कहने अभी तो इतनी छोटी है। तो निर्मला जोशी आई, उन्होंने कहा मेरी जिम्मेवारी है, मैं ले जा रही हूँ, आप क्यों चिंता करते हैं, सबको पता है इतने बड़े घर की बेटी हैं, वो भी बहुत बड़े ख़ानदान की थी।
जी।
खैर जब सबने कहा तो जान दे देगी, खाना पीना छोड़ दिया, जाने दो। खैर कान वान छेदे हमारे कुछ पहनने के लिए। तब हम मेयो कॉलेज में डांस करने गए, बड़ी तारीफ हुई।
अच्छा।
तो हमें तो ये नहीं पता था ऑटोग्राफ किसको कहते हैं।
अच्छा।
तो वहाँ बहुत से लोग हमारे ऑटोग्राफ लेने आए। अब हम डर रहे हैं कि यहाँ हम अपना नाम लिखें, क्या करें, क्या गलती तो नहीं है।
जी।
तो निर्मला जोशी पीछे से हल्के से बोली इस पर अपना नाम लिख दो।
अच्छा।
तो हमें लगा कि नाम लिख दें, गड़बड़ तो नहीं है, तो ऐसे नाम लिख दिया। खैर उस ज़माने में बहुत सीधापन था, कोई इतना एक्सपोजर नहीं था, टेलीविज़न तो था ही नहीं। तो समझ लीजिए इस तरह करके हम वहाँ से जब आ गए, तब आहिस्ता आहिस्ता पंद्रह साल की उम्र तक तो हम नाचे। फिर अच्छन महाराज की भी डेथ हो गई।
जी।
उससे ही पहले बहुत ही घर में ये हुआ कि अब तुम्हें घुंघरू नहीं बांधने पैर में, तो रियाज कैसे करें।
जी।
तो गुसलखाने में जब नहाने जाते तो डेढ़ घंटे से पहले तो निकलती नहीं थी। वहाँ पर भवें चला रही हूँ, आँख चला रही हूँ, गर्दन चला रही हूँ, तत्कार कर रही हूँ, घुंघरू नहीं है।
घुंघरू नहीं है लेकिन। <chuckles>
तो सब कहते तुम करती क्या हो गुसल खाने में, सब इंतज़ार कर रहे हैं नहाने का, निकलो, कुछ नहीं, और तुम कपड़े वपड़े भी नहीं धोती।
हुँ।
मेरे बस के नहीं थे ये कपड़े धोने और सब। तो खैर इस तरह मैं रियाज करती थी।
जी।
तो आहिस्ता आहिस्ता करके इतनी खिलाफत जैसे जैसे बड़े होने शुरू हो गए, होने लगी, तो सबने कहा अच्छा सुनो ठीक है, तुम्हें बहुत शौक है, गाना सीखो या कोई बाजा बजाना सीखो। सितार सबको ही सितार जानते थे और कुछ नहीं, गाना सीख लो, हारमोनियम सीख लो, जैसे हारमोनियम बड़ी चीज़ है, और सितार सीख लो।
सितार जानते थे।
तो मैंने कहा मुझे तो अच्छा नहीं लगता, ये सब कुछ नहीं अच्छा लगता।
जी।
तो एक दिन क्या हुआ कि कई साल पहले हमारे भाई को बड़ा शौक था, राजेंद्र नारायण जो थे, वो नई नई चीज़ें खरीद के लाते थे, पैसा भी बहुत था उन पर, घर में सजा देते।
जी।
तो एक जगह से उन्होंने कभी नहीं देखा था एक बाजा, उन्हें पता भी नहीं था क्या था, वो ख़रीद लाए और वो था सरोद, वो ख़रीद लाए और अपनी वाइफ से कहा ये देखो मैं बाजा लाया हूँ, ये सीखो।
जी। जी। अच्छा।
तो कहने मेरे बच्चे इतने छोटे छोटे हैं, मैं बच्चों को पालूंगी, सरोद ये सीखूँ, उन्हें पता ही नहीं था क्या है, कि हाँ नाम क्या है, तो मैं नहीं बजाऊंगी।
क्या नाम क्या है?
तो वो सरोद जो था एक अलमारी पर रख गया, बहुत साल से पड़ा था।
जी।
तो उस दिन मेरी दिमाग सामने निगाह गई उस पर, आठ साल की थी मैं, आठ नौ साल की। तो मैंने कहा ये देखें कि क्या बाजा है, उसका नाम ही नहीं पता था। तो उसको उतारा, पर धूल ही धूल जम रही थी, उसको झाड़ा और पोंछा, और गाना सीखा था तो सुर ज्ञान तो था ही।
बिल्कुल।
तो उसके जो तार थे ढीले पीले पड़े हुए, उसको मैंने जो कसना शुरू करा वो अपने आप अपने स्थान पर आ गए, सा मा सा पा।
अच्छा।
हाँ, क्योंकि उससे ऊंचा तो जाए तो अजीब लगे, क्योंकि ज्ञान तो था उसका म्यूजिक का। अब ये नहीं पता बजता कैसे, कहाँ से कैसे बजाएं, क्या करें।
जी।
तो पलंग पर बैठी हुई थी मैं, पलंग पर बैठ के मैंने वो, तो उस ज़माने में पैसा चलता था, मुझे नहीं मालूम था जवा से बजता है या मिज़राब से बजता है, काय से बजता है। तो पैसा था, तांबे का पैसा।
वो तांबे का जो वो था जी।
तो उस पैसे से मैंने उसको जो टकोरा और जो उसमें से आवाज़ निकली वह वो मेरे दिल के अंदर चली गई।
वाह वाह वाह।
वह मैंने कहा ये मेरे लिए बना है, मैं इसके लिए बनी हूँ। दूसरी तरफ मैंने मोड़ा ही नहीं, अपनी कुछ कभी ध्यान ही नहीं करा।
जी।
तो सारा दिन मैं बैठे बैठे उस पर करते करते सारे गामा पाधा निशा निकाल दिया अपने आप।
अपने आप।
सुना ही नहीं था, देखा ही नहीं था। अब क्या हुआ कि हमारे घर में सबको ही शौक था, मैंने बताया गाने बजाने का।
जी।
तो क्या होता था कि सब ट्राई करते थे, यहाँ तक कि सब गाते तो मैं खड़ी रहती थी, क्योंकि सब कहते जाओ जाओ पढ़ो पढ़ो, सबसे छोटी थी ना, हर एक कोई डांटता रहता, जाओ पढ़ो पढ़ो, यहाँ क्यों खड़ी हो।
जी। जी जी। जी।
तो मैं कहती मैं इसलिए खड़ी हूँ कि जो पानी चाहिए तो मैं पानी पिला देती, क्योंकि मुझे सुनना था, सुनना था, मेरे लिए वही बहुत था, कौन क्या गा रहा है कौन क्या।
जी। जी।
तो क्या हुआ कि मैं आहिस्ता आहिस्ता तबले में बोल तो पता थे ना दिन दिन ना ना दिन दिन, हाँ, लेकिन बजाना थोड़ी सीखा था।
जी।
तो मैं बैठ जाती ढप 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 अपना बजाना है, जैसे तबला बजा रहे हैं सबके साथ, ठीक है, हाँ, संगत हो गई, और कुछ थोड़ी बजता था।
उनकी संगत तो हो ही जाती।
तो छोटपन में ही ऐसे करते हैं। अब क्या हुआ कि जब मैं कोई दस एक साल की होंगी, दस ग्यारह साल के बीच में ही थी, तो एक ऑल इंडिया म्यूज़िक कंपटीशन हुआ चांदनी चौक के जुबली सिनेमा में। तो उसमें हमारे घर भी इनविटेशन आया, तो हमें तो मना कर दिया कि तुम जो हो नाचना बंद है तुम्हारा, नाचोगी तो हो ही नहीं।
जी।
मैंने कहा नहीं नाचूंगी। तो उसी टाइम पहली साड़ी बनाई थी वो पहन के, क्योंकि हमारे जो ताऊजी पिताजी थे समाज के बहुत ऊपर के माने जाते थे, तो बुलावा दिया जाता था उन्हें लाइक चीफ गेस्ट।
जी।
तो फ्रंट रो में सारा कुटुंब बैठा हुआ था। कहले जाओगी पर नाचोगी नहीं। मैंने कहा नाच कैसे सकती हूँ, मैंने फॉर्म भी नहीं भरा है और मेरे पास ड्रेस भी नहीं है, घुंघरू भी नहीं है, मैं कैसे नाच सकती हूँ।
हम्म।
मैं सुनने गई थी। तो जब इंटरवेल हुआ तो अंदर तो मेरे तड़पन हो रही कि मैं सबसे मिलूंगी कौन कौन लड़की नाच रही थी, छोटी छोटी लड़कियां नाच रही, हम भी छोटे थे।
हाँ। जी जी।
तो वहाँ गए तो मेरा नाम फैल गया था कि नाचती हैं। तो ऑर्गेनाइज़र का पता नहीं कौन थे, कहले आप नहीं नाच रही?
जी।
मैंने कहा नहीं हमने तो फॉर्म नहीं भरा। कहले तो क्या हुआ? मैंने कहा घुंघरू भी नहीं है, कौन तबला बजाएगा, कौन, सब हैं। उन्होंने सब बुला दिए, तबला वाले भी घुंघरू भी दिलवा दिए। अब जब पर्दा खुला तो हुआ शरण रानी अब अपना कथक नृत्य पेश करेंगी। अब हमारे ताऊ जी, मैंने कहा अब तो बाद में देखेंगे, सर पर जब भी मूसल पड़ेगी देखेंगे।
ताऊ जी सामने।
खैर तो हम स्टेज पर, अब वहाँ पर जब मेरा डांस के बाद और जो जो आए, हाँ साड़ी पहनी रखी थी।
हम्म। साड़ी तो पहनी रखी थी।
अब जब वो अनाउंस हुआ वहाँ पर रिजल्ट कंपटीशन था, तो उसमें उन्होंने अनाउंस किया first prize goes to Sharan Rani.
Sharan Rani.
तो वहाँ लड़ाई होने लग गई, क्योंकि मैं तो कैंडिडेट नहीं थी और सच्ची बात थी, और फॉर्म भी नहीं भरा था।
जी।
तो और लड़कियों के पेरेंट्स लड़ने लग गए, वहाँ लड़ाई शुरू हो गई कि ये तो कैंडिडेट नहीं थी, इनको कैसे आप प्राइज। तो जब झगड़ा होने लगा तब मैं माइक पर मैंने कहा कि मैं माफ़ी चाहती हूँ, मैं बहुत छोटी थी लेकिन मैं कायदे से नहीं हटती थी बचपन से। मैंने कहा मैं यहाँ कैंडिडेट नहीं हूँ, मैंने तो शौक से और इन्होंने मुझे कह दिया आप नाच सकती हैं, मैं नाच ली, इसलिए मुझे प्राइज़ मत दीजिए। तब उन्होंने मुझे फर्स्ट प्राइज़ ना दे के कहा कि इनको डेमोन्स्ट्रेशन प्राइज़ दिया जाता है।
वाह।
ऐसे करके मुझे प्राइज़ दिया। वहाँ शांति हो गई, फर्स्ट किसी को मिला, सेकंड किसी को, थर्ड किसी को।
उसके बाद दूसरे दिन था इंस्ट्रूमेंट।
नहीं, घर में अशांति हुई या नहीं हुई?
नहीं, घर में तो पड़ी डांट, घर में सबने डांटा। मैंने कहा मैं क्या करूं, मैं तो कुछ नहीं लेके गई थी, आपको पता है, वो ज़बरदस्ती भेज दिया। तो <laughs> मैं क्या छोड़ा था, झूठ वूठ बोलने में क्या है, मैं कह दिया ठीक है। उनके बस अब तुम्हें कभी ले ही नहीं जाएंगे। तो दिल्ली में कहीं सुनने को नहीं मिलता था। तो अब क्या हुआ कि सरोद का था नेक्स्ट, इंस्ट्रूमेंट्स का था, सरोद तो कोई बजाता ही नहीं था। तो जब मैंने सरोद बजाया तो पूछिए मत क्या तारीफ़ हुई है, क्योंकि वो इंस्ट्रूमेंट भी नहीं जानते थे उस ज़माने में लोग, और बहुत तारीफ़ हुई, फर्स्ट प्राइज़ मिला। उसके बाद तो सरोद ही शुरू हो गया, नाच आहिस्ता आहिस्ता ख़त्म होता चला गया।
अच्छा।
अच्छन महाराज की भी डेथ हो गई, घर में भी बहुत खिलाफत हो गई, घुंघरू उंघरू सब बंद कर दिए गए। मैंने जयपुर घराना भी सीखा था और अच्छन महाराज इन सब का भी घराना सब सीखा था, लखनऊ बिंदादीन।
तो सरोद में सबसे पहले जी।
अब सरोद में क्या हुआ कि हमारे घर में तो सब हमारे कज़न वज़न सब, कोई सितार बजाता, कोई तबला, सब ऐसे ही सिकहत्तर।
जी जी जी।
तो हम भी बैठते, आपने सारे गामा तो आधा तो निशान निकाल लिया और राग पता ही थे, वो शुरू हो गए। तो किसी तरह से आपस में ही बजा कर सीख करके शुरू हो गया। अब क्या हुआ कि अब मैं कहती हूँ कि ये जुबली सिनेमा से जो शुरू हुई ज़िंदगी सरोद की, फिर एक हॉल था दरियागंज में, क्या कहते हैं, सरस्वती भवन, वो आज भी है, वहाँ ऑर्फन चिल्ड्रन का स्कूल भी है, आप जानते हैं जैनी लोग।
जी। जी जी।
तो वहाँ पर शो करते थे हम स्कूल के। मैं स्कूल के बैले बनाती थी, डांस करती थी, ऑर्केस्ट्रा बनाती थी, सबके बाजे मंगा लेती थी। मुझे कुछ पता नहीं था सितार कैसे बजता है, दिलरुबा कैसे बजता, सब ले आती, क्योंकि सबकी मदर्स की शादी के वक्त एक बाजा दे दिया जाता था, तो बस वो धूल खाता रहता था।
अच्छा अच्छा।
सबके मैंने तार वार बदले, लड़कियों को बताया, एक ऑर्केस्ट्रा, एक तार भी टूट गया किसी का, जंग लगे हुए।
हम्म हम्म।
तो हमारी प्रिंसिपल ने हमें बुला के बहुत ज़बरदस्त डांटा और अंग्रेज़ी में डांटने लगी, what right you had to break our lab things.
अच्छा।
अब वो मैंने कहा I am not a science student madam, I never go to the lab, मुझे तो बदबू आती है वहाँ, मैं नहीं जा सकती। तो वो समझी कि तो बहुत ही बदतमीज़ है, मैं डांट रही हूँ, कहती मैंने नहीं तोड़ा। अब मेरी समझ नहीं आ रही, तार तोड़ने के लिए कह रही, तार तो टूटते ही हैं सास के, उन्हें पता ही नहीं था संगीत के बारे में। तो उन्होंने कहा हम तुम्हारे पेरेंट्स को बुलाएंगे, तुम्हारी शिकायत करेंगे। अरे इतना, तब एक लड़की ने मुझे कान में कहा कि ये तुमने तार तोड़ दिया ना, उसके लिए डांट रही हैं।
जी।
ओहो, मैंने कहा मैडम ये तार टूटते ही हो तो पुराने बहुत थे, ये हम लगा देंगे तार, तो हम लोगों के आए दिन लगाते हैं। बहुत समझाया, नहीं समझी वो।
जी।
खैर तो हमारा क्योंकि शो था स्कूल के लिए सरस्वती भवन में, तो हमने, मैं इसलिए ये सब बता रही हूँ कि किस तरह जीवन की जद्दोजहद चली है, क्योंकि एक होता है परिवार जहाँ पे संगीत के उस्ताद और पंडितों का परिवार होता है, जहाँ के बच्चे जब से आँख खोलते हैं वो सुनते हैं और वही माहौल में जीते हैं, उसी माहौल में बड़े होते हैं।
जी। जीते हैं, बिल्कुल सही।
उसमें कोई कहने वाला नहीं होता कि तुम्हें ये नहीं करना। लेकिन आपको ये भी बताना चाहूँगी कि उस ज़माने में सन चवालीस तैंतीस की बात, तैंतीस पैंतीस की बात, कि वो भी अपने घर की लड़कियों को नहीं तालीम देते थे।
जी।
वो सुन सुन के सीख लें, लेकिन उनकी भी लड़कियां पर बाहर नहीं गाती बजाती थी, सब बाई लोग थी। उनके भी परिवार से स्त्रियां नहीं आती थी बाहर।
जी।
तो सरोद का ऐसा हुआ कि जब बड़ी हो गई मैं, और इतनी बड़ी भी नहीं हुई थी, बहुत बड़े बड़े दिग्गज कलाकार थे उस ज़माने में। बड़े लोगों से सीखना तो बहुत इम्पॉसिबल था, क्योंकि घर वाले कैसे अलाउ करते, ये तो मुस्लिम थे उस्ताद लोग, और सरोद का घराना तो एक तरह से अलाउद्दीन खान साहब ही थे बड़े, और अली अकबर खान साहब थे।
जी। जी जी।
तो उन्होंने एक दफ़ा मुझे सुना तो कहने कहाँ रहती हो? मैंने कहा वहाँ रहती हूँ।
जी।
तो मैं अच्छा कल आऊँगा। तो वो सुबह सुबह आए और घर पर आ गए और उन्होंने सुना, वो भी बहुत यंग थे उस ज़माने में।
घर पर आ गए।
उन्होंने सुना, कहने मैं तुम्हें सिखाऊंगा। तो वो जब आते मुझे सिखाते।
जी।
बहुत ही जल्दी वो विदेश चले गए, उनको गए भी अब चालीस साल के ऊपर हो गए।
जी।
तो वो मेरे से कहने तुम ऐसा करो कि बाबा के पास चली जाओ, अलाउद्दीन खान साहब के पास, उनसे सीखो।
तो घर पे जाते थे अली अकबर खान साहब?
हाँ, दिल्ली आते थे ना, तो वो रहते थे कहीं, तो ज़्यादातर तो ये लाला श्री राम की कोठी में रहते थे, तो सभी वहाँ ठहरते थे, वो जैसे उदय शंकर भी, बाबा भी, सब लोग वहीं ठहरते थे।
अच्छा। श्री राम। जी।
तो घर आ गए।
जी।
अब जब उन्होंने कहा कि बाबा से तुम सीखो, तो आप ताज्जुब करेंगे कि बाबा मुझे हमेशा कहते अच्छा मैहर आ जाना, लेकिन जब जाने की बात होती तो गड़बड़ हो जाता। फिर वो मैं बजाती चली गई, मैं रेडियो में भी बजाने लगी और रेडियो में बच्चों के प्रोग्राम में भी यहाँ आती थी, ड्रामा आर्टिस्ट भी बन गई यहाँ।
जी।
और मैंने इतने यहाँ के ड्रामास में सुबह से शाम तक रिहर्सल्स करी हैं। और मैं जब एट्थ क्लास में थी तब मेरे मदर फादर की डेथ हो गई, तो और भी परेशानी हो गई। समझ लीजिए जब हमारी मदर की डेथ हुई तो ऐसा लगा जैसे भूखे के आगे छप्पन भोज की थाली पुरसी भी किसी ने खींच ली हो। तो बस उस ज़माने से मेरा मन ख़त्म हो गया।
कहना चाहिए सब खुशियाँ ख़त्म हो गई और एक संगीत में पूरी तरह डूब गई, वही मुझे ज़िंदा रख पाई। संगीत जो था वो मेरे लिए ऐसा हो गया, कहना चाहिए सब कुछ हो गया, सर्वस्व हो गया।
जी।
और सबको ये लगता है इसका सबसे पहले विवाह कर देना चाहिए। पंडित लोग आके बताते ये लड़की हाथ से निकल जाएगी, इसका विवाह कर दीजिए। मेरे से बड़े पाँच छः भाई बहन बैठे थे जिनका विवाह नहीं हुआ था, और मेरा तेरह चौदह बरस से शुरू हो गई चर्चा शादी की, और कोई बिरादरी का ऐसा लड़का नहीं था जहाँ से नहीं आया कि हम कर लेंगे, ठीक।
जी।
तो हर एक घर से रिश्ता आ रहा है, हर एक कोई तैयार है, बड़े से बड़े ख़ानदान में। तो इत्फाक से मैं बहुत ज़िद्दी, तो एक दफ़ा शाम को कहीं से सामान भी आ गया कि तुम्हारी पक्की कर दी हमने शादी और ये उन तुम्हारे लिए भेजा है। तो मैं बहुत नाराज़ हुई कि मुझे अभी सरोद की तालीम लेनी है, बाबा के पास जाना है, मुझे शादी नहीं करनी, मुझे सरोद बजाना है, मुझे शादी कभी नहीं करनी। तो घर वाले सुने ही ना। तो मैंने उस लड़के को बुलाया, सिनेमा जैसी कहानी, हमने बुलाया और कहा, वो भी इकलौते थे अपने माँ बाप। मैंने कहा देखिए मैं सिर्फ संगीत में रहना चाहती हूँ और मैं किसी के घर की बहू बन के वो नहीं बन सकती, उसको खुश नहीं कर सकती, मेरा दिमाग सिर्फ इधर है, तो आप मना कर दीजिए, आप कह दीजिए मुझे उस लड़की से शादी नहीं करनी क्योंकि मेरे घर वाले सुनते नहीं हैं, आप ही मना कर दो कि मुझे नहीं करनी ऐसी लड़की से जो सारे दिन सरोद बजाएगी।
हम्म। जी।
तो उन्होंने मना करवा दिया। अब किसी को पता नहीं लगी ये बात, आज बता रही हूँ मैं All India Radio में, कहनी नहीं चाहिए, खैर। और मैं सारे दिन बजाती, यहाँ तक कि कि एक दिन ऐसा आ गया कि सब जगह जाना छोड़ दिया, किसी से मिलती नहीं थी, किसी से जुलती नहीं थी। चार बजे उठती थी, चार बजे से सुबह तक सात साढ़े छः तक रियाज करती, फिर तैयार होकर स्कूल पढ़ने जाती, स्कूल से चालू हुआ कॉलेज तक, इस तरह से। और फिर आती, खाना भी नहीं खाती, नाश्ता भी नहीं करती थी, कोई उठता ही नहीं था नाश्ता देने के, फिर सरोद पे बैठ जाती थी, बस सारा दिन।
फिर सरोद पे बैठ जाते।
तो रात को जब बजाती थी तो सब नाराज़ होते, तुम सोने नहीं देती, उसका शोर होता है बहुत।
जी।
तो चौक में बैठ के बजाना शुरू किया, फिर कपड़ा चमड़े के अंदर, कपड़ा चमड़े में डाल दिया कि आवाज़ नहीं आए, उंगली चलती रहे।
रख के उसमें।
सर गाँव पर चलता पलटे बजाए थे, पलटे बजाए।
अब मैंने कहा जब तक उस्ताद के पास नहीं जाएंगे तब तक अकल सीधी नहीं होगी, और चाहे नाम हो गया।
जी।
अब क्या हुआ कि सब जगह से प्रोग्राम मिलने लग गए। अब बाबा ने लिखा कि अच्छा तुम आ जाओ, मैं शांति निकेतन जा रहा हूँ, शांति निकेतन आ जाओ। सब बोरिया बिस्तरा बजा। थोड़े दिन बाद उनकी नहीं निभी, टैगोर से दो जीनियस थे ना, तो वो उनका लिखा यहाँ मत आओ, मैहर आना। फिर सब मजाक उड़ाने लगे, देख लिया वो भी नहीं चाहते तुम आओ।
जी।
तो बीच में बाबा दिल्ली आए, तो मैं उनके पास गई कि बाबा मुझे आपसे सरोद सीखना है। तो कहने लगे सरोद कुछ और सीखो, वीणा सीखो, सितार सीखो, गाना सीखो, ये मर्दाना बाजा ये नहीं, ये नहीं तुम सीखो, ये तो ठीकरे से बजता है और इसमें बड़ी ताकत लगती है, तुम तो घास फूस खाने वाली हो, वेजिटेरियन, खाली घास फूस खाने वाली हो। उस ज़माने में डर तो लगता नहीं था, अब तो डर लगता है, अब कोई बात करे उस्ताद तो डर लगता है।
हाँ।
तो मैंने कहा बाबा प्रेम किसी से करो, विवाह किसी से करो, ये नहीं हो सकता।
क्या बात है, वाह वाह वाह, बहुत अच्छी बात।
मैंने उनसे बिल्कुल ये बात कही, तो उनकी आंखों में एक ऐसी जोत आती थी, ऐसे देख के मुस्कुराहट। मैंने कहा बाबा खाने से थोड़ी बचता है, मन की शक्ति से बचता है। चुप हो गए। कहले पता है यहाँ रखना पड़ता है, ऐसे बजाना पड़ता है, लड़कियाँ नहीं बजाती हैं। मैंने कहा लड़की को कोई नहीं बजाती तो कोई लड़की तो बजाएगी।
कभी तो बजाएगी।
तो कहले अच्छा ठीक है। फिर उनका पत्र आया, मेरे घर भी आए बाबा, तो सब बच्चों को देख के, बड़े बच्चों को देख के बड़े खुश होते थे। कुछ नहीं खाया उन्होंने, नहीं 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 बेटी के घर का नहीं खाता, बेटी के घर का नहीं खाता, बेटी के घर का खाऊंगा दोज़ख में जाऊंगा।
क्या बात है, वाह वाह।
पहले दिन से उन्होंने मुझे बेटी मान लिया। तो मैं कलकत्ता गई, बाबा ने कहा तुम कलकत्ता आ जाओ, मेरे साथ चलना मैहर। तो बाबा के साथ मैं वहाँ से मैहर गई, पैसेंजर गाड़ी में, वहाँ से वहाँ गए, फिर बदली ट्रेन। तो मेरा सामान देख करके वो हंसने लगे, इतना सामान। मैंने सोचा वहाँ जाके मुझे साबुन चाहिएगा, किससे कहूँगी।
जी जी।
अब हमारे ख़ानदान में तो कोई जानता नहीं था ये लाइफ के म्यूजिशियन की फैमिली में रहना है, एक उस्ताद के घर रहना है।
जी।
कभी आज तक कोई औरत दूसरे घर की जाके ऐसे रही नहीं उस्तादों के घर में। उस ज़माने में, वो भी मुस्लिम ख़ानदान में, चाहे वो बिल्कुल धर्मात्मा थे, बाबा बिल्कुल देवता आदमी थे, तो पहले से थोड़ी पता होता है।
उस ज़माने। जी।
फिर वो बोले कुली तो होता नहीं वहाँ, कौन उठाएगा तुम्हारा सामान। और बाबा अपना एक बैग सरोद का, उसी में चार उनके कुर्ते पजामे बस, और एक छड़ी। कहले देखो मेरा सामान। हर चीज़ में शिक्षा देते थे, हर चीज़ में वो शिक्षा होती थी उनके, इतना होना चाहिए बस।
क्या बात।
अब मैं सोच रही कि मुझे स्वेटर चाहिएगा तो कहाँ से मंगाऊंगी, ठंड लगी तो, गर्मी का सामान, जाड़े का सामान, साबुन, मंजन, तौलिया, दुनिया भर का सामान। किताबें पढ़ने का बहुत शौक था, किताबें लेकर गए। खैर अब जो भी कुछ था, स्टेशन मास्टर आता था बाबा को उतारने, तो आया, उसी ने सामान उतारा, एक के में बैठ करके हम लोग गए बाबा के घर में।
गए।
और रात हो गई थी, बाबा ने बड़ी ज़ोर से साइकिल बजाई और वहीं से चिल्लाए, देखो मैं शरण को ले आया हूँ, देखो मैं शरण को ले आया हूँ। माँ आई सबसे पहले तो, और माँ ने आते ही मुझे चिपटा लिया। मुझे ऐसा लगा मैं अपने घर में आ गई।
वाह वाह।
और मुझे, मेरी मदर फादर की तो डेथ हो चुकी थी, माँ ने मुझे सचमुच ऐसे गले से लगाया कि मेरी माँ मिल गई।
ये सौभाग्य और किसी को बाबा से नहीं मिला होगा, कभी नहीं मिला।
नहीं मिला, सच पूछिए तो ये किसी को नहीं मिला।
हाँ, नहीं मिला हो, नहीं मिला हो।